Hello students, welcome back to Googlechemistry. विशेष वेरी वेरी गुड इवनिंग। तो सबसे पहले बेस्ट विशेष आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। आज हम बोर्ड एग्जाम के सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो की बात करेंगे। आज हम बात करेंगे organic Chemistry के पहले चैप्टर के कंप्लीट रोड मैप की, और इस दो से तीन मिनट के अंदर आपको ये पता चल जाएगा कि organic Chemistry के पहले चैप्टर haloalkane haloarene में क्या पढ़ना है, कितने टाइम में पढ़ना है और कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन बनते हैं। और ये रोड मैप आप फॉलो करके with in one and half hour यानी कि डेढ़ घंटे के अंदर haloalkane haloarene से छुट्टी ले सकते हो, क्योंकि आपके मन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, सर organic Chemistry नहीं सॉल्व होती। उस organic Chemistry को सॉल्व करने का सोल्यूशन दे रहा हूँ और इसका कंप्लीट PYQ सीरीज आपको क्रैश कोर्स somesh Singh chemistry के ऑफिशियल ऐप पर जो चल रहा है वहां पर मिलेगा। तो आइए डिस्कस करते हैं किस रोड मैप से आपको organic Chemistry पढ़नी है। सबसे पहले तो हम बात करते हैं चैप्टर का नाम। तो जो हमारा चैप्टर है प्यारे बच्चों वो क्या है भाई, जो हमारा चैप्टर है वो है haloalkane एंड haloarene. अब देखो इसको मैंने यूट्यूब पे कई बार कंप्लीट पढ़ाया है, ठीक है ना, लेकिन मैंने एनालिसिस नहीं किया था इस चैप्टर का। आज मैंने पूरा एनालिसिस किया कहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। तो सबसे पहले इस चैप्टर में तीन टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले जो हमारे क्वेश्चंस होते हैं प्यारे बच्चों वो बनते हैं कन्वर्जन के। सबसे पहले क्वेश्चन बनते हैं कन्वर्जन के। अब कन्वर्जन में दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं, या तो हमारे आते हैं व्हाट हैपन वाले, क्या होता है जब, अभी बताऊंगा कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं, और या तो क्वेश्चन आते हैं हाउ विल यू ऑब्टेन, कैसे हम प्राप्त करेंगे, ठीक है ना। और आजकल एक नया ट्रेंड आ गया है मार्केट में कि आपको फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप के क्वेश्चन मिलने लगते हैं, फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप के क्वेश्चन मिलने लगते हैं। जैसे आपको ए दे दिया, बी रिएक्टेंट का नाम लिख दिया, डॉट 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 करके सी दे दिया, कहा भाई फिलअप करो। मैं भी बता रहा हूँ कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं, खाली आप ध्यान से सुनते रहना, ठीक है ना। अच्छा भाई, तो एक तो कन्वर्जन हो गया। दूसरा जो इस चैप्टर से ज़्यादा पूछा जाता है वो पूछा जाता है नेम्ड रिएक्शन। तो अभी मैं ये भी बताऊंगा कि कौन कौन सी नेम्ड रिएक्शन बनती है और कैसे यही नेम्ड रिएक्शन इस कन्वर्जन में पार्टिसिपेट करती है। और तीसरा जो इस चैप्टर का सबसे इफेक्टिव पार्ट होता है वो आता है शार्ट नोट्स। शार्ट नोट्स में ही हम डिफरेंसेस पढ़ते हैं, डिफरेंसेस कह सकते हैं या हम कह सकते हैं कि शार्ट नोट में ही हम कंपेरिजन पढ़ते हैं। और शार्ट नोट में कौन-कौन से टॉपिक आते हैं, जैसे हमारा आता है S N one, S N two, इस पे शार्ट नोट आ जाता है। जैसे हमारा आ जाता है शार्ट नोट मार्कोनिकॉफ रूल पे, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें मैंने आपको पढ़ाई हैं बहुत अच्छे से पूरे चैप्टर में, ठीक है। शार्ट नोट आ जाता है हमारा एलिमिनेशन रिएक्शन पे। अब एलिमिनेशन रिएक्शन को ही हम क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों, एलिमिनेशन रिएक्शन को ही हम बोलते हैं बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन। उसी को आपको पता है डिहाइड्रोहेलोजिनेशन भी बोलते हैं इस चैप्टर में। क्या बोलते हैं, डिहाइड्रो halogenation reaction. इस चैप्टर में डिहाइड्रोहेलोजिनेशन रिएक्शन भी इसको बोला गया है, ठीक है ना। यहीं पे हम सेटजेफ रूल और हाफमैन रूल पढ़ते हैं। तो आपको ये समझना है कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो कन्वर्जन जो है वो नेम्ड रिएक्शन से कवर होता है। अब मैं बात करूं कौन कौन सी नेम्ड रिएक्शन पढ़नी है, ठीक है, मैं थोड़ा सा यहाँ पे ला के बात कर रहा हूँ। सबसे पहले इस चैप्टर में जो सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट इन द सेंस की जो सबसे पहले पढ़नी है वो हमको कौन सी रिएक्शन पढ़नी है, डार्जन रिएक्शन, ठीक है। क्या पढ़नी है, डार्जन रिएक्शन। ये प्रिपरेशन में हम लोग पढ़ते हैं। उसके बाद इस चैप्टर की इंपॉर्टेंट रिएक्शन है वुर्ट्ज रिएक्शन, ठीक है ना, ये तो भाई हर बार एग्जाम में आती है। उसके बाद इसी चैप्टर की रिएक्शन है फिटिग रिएक्शन, ठीक है ना, फिटिग रिएक्शन, ठीक है। उसके बाद एक और रिएक्शन है प्यारे बच्चों जो यहीं से मिलती जुलती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, Wurtz Fittig reaction, Wurtz Fittig reaction. तो ये तैयार करिए। अब जो कन्वर्जन है वो वुर्ट्ज रिएक्शन से यहाँ भी क्वेश्चन बनते हैं, वुर्ट्ज रिएक्शन से यहाँ भी क्वेश्चन बना है, ये जो फिलिंग दी ब्लैंक्स टाइप का मैंने आपको बताया, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा आपके इसी चैप्टर में हमारी है स्वार्ट्स रिएक्शन, ठीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी में हमारी प्यारे बच्चों क्या है, इसी में स्वार्ट्स रिएक्शन के जस्ट ऊपर आपको एक रिएक्शन मिलेगी, ठीक है, सैंडमेयर रिएक्शन जिनको हम कह सकते हैं। क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों, सैंडमेयर रिएक्शन इसी चैप्टर में मिलेगी। इसी चैप्टर में हम लोगों को गाटरमैन रिएक्शन मिलेगी, गाटरमैन रिएक्शन, ठीक है। मैं सारी रिएक्शन लिख दे रहा हूं कि जिनको जरूर आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। गाटरमैन रिएक्शन लिख दिया, स्वार्ट्स लिख दिया, और स्वार्ट्स के ही एकदम साथ साथ हम लोगों को एक रिएक्शन और पढ़नी है जिनका नाम है Finkelstein reaction, Finkelstein reaction, ठीक है ना। तो ये हमारी कुछ नेम्ड रिएक्शन थी, ये हमारी इंपॉर्टेंट। अगर इन सारे नेम्ड रिएक्शन को हम बात करें कि सर इसमें कौन सी नेम्ड रिएक्शन मैं छोड़ के जा सकता हूं, तो प्यारे बच्चों यकीन मानो कोई भी नेम्ड रिएक्शन ऐसे नहीं है जिसे आप छोड़ के जा सकते हो, क्योंकि यही नेम्ड रिएक्शन शार्ट नोट में भी आ जाएगी, यही नेम्ड रिएक्शन कन्वर्जन में आ जाएगी। अब मान लो तुमसे ऐसे टाइप के क्वेश्चन पूछता है, ए दे दिया और आपको दे दिया टू एन ए, और आपसे कह रहा है कि यहाँ पे बन रहा है C H three C H three, और आपसे कह रहा है यहाँ पे बन रहा है एन ए एक्स, कह रहा है ए क्या है, तो भाई किसको नहीं पता कि ए haloalkane है सी एच थ्री का दो मोल। तो ऐसे टाइप के आजकल क्वेश्चन बन रहे हैं, या क्वेश्चन बन रहे हैं कि write and short note are Wurtz reaction. तो ये सब आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया गया है, सारी नेम्ड रिएक्शन की लिस्ट मैंने बनवा दी है। बाकी अगर और डिटेल में PYQ पढ़ना है तो क्रैश कोर्स chemistry का चल रहा है ऑफिशियल ऐप पे somesh Singh chemistry, वहां से आप ज्वाइन करके सारी चीज़ पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ओवरऑल इस चैप्टर में तीन वैरायटी के क्वेश्चन मिलते हैं। अब S N one S N two का जो कंपेरिजन है ये डिटेल में पढ़ना, ऑलरेडी यूट्यूब पे पढ़ा दिया हूँ, ऐप पे भी पढ़ा दिया हूँ। मार्कोनिकॉफ रूल भाई सबको पता है, ठीक है। मार्कोनिकॉफ रूल इतना कॉमन रूल है, मैंने क्या पढ़ा, hydrogen add where where is lesser number of hydrogen and negative portion add where where is more number of hydrogen, ये भी आपको पढ़ाया गया है। बीटा एलिमिनेशन डिहाइड्रोहेलोजिनेशन, इस पे शार्ट नोट आई है। तो ये तीन पॉइंट मेनली शार्ट नोट के लिए, ये सारी नेम्ड रिएक्शन आपको कवर करनी है। और इसी नेम्ड रिएक्शन को कन्वर्जन में व्हाट हैपन में चेक कर लीजिएगा, हाउ विल यू ऑब्टेन में। जैसे मान लो ऐसे क्वेश्चन आ गया, जैसे हमको पता है वुर्ट्ज रिएक्शन, वुर्ट्ज रिएक्शन हमारी क्या है भाई, वुर्ट्ज रिएक्शन यही है कि आर एक्स है दो मोल, इसकी रिएक्शन सोडियम मेटल से कराए, टू एन ए एक्स निकल गया, क्या बना आर आर बना। अब मान लो क्वेश्चन आ गया how to convert haloalkane into ethane, तो आप क्या लिखोगे? तो ये नेम रिएक्शन ही तो कन्वर्जन में काम आई। दूसरी चीज क्वेश्चन आ गया what happen when haloalkane is treated with two mole of sodium, तो क्या होगा भाई, जिसने नेम रिएक्शन पढ़ी वो कर लेगा। तो इस चैप्टर का जो ओवरऑल सारांश निकलता है वो ये निकलता है कि तीन पॉइंट पे आपको वर्क करना है। ये कंप्लीट रोड मैप था haloalkane haloarene का, इन सारे टॉपिक को तैयार कर लिया, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। और बाकी PYQ series तो आपकी चल ही रही है क्रैश कोर्स में। Thank you so much, best wishes आपके एग्जाम के लिए। Thank you.